आपके पास oneplus nord ce 3 Lite है या कोई और फ़ोन है तो यहाँ पे आप facelock सेट कैसे कर सकते हैं अपने फ़ोन में। तो facelock सेट करने के लिए आप यहाँ पे सेटिंग पे जाएंगे और यहाँ पे पासवर्ड एंड सिक्योरिटी पे क्लिक करेंगे, फेस पे क्लिक करेंगे, एग्री, और अपने फ़ोन का लॉक एंटर करेंगे, कंटिन्यू, और इसके सामने फेस लेके आएंगे तो ये आधा अधूरा भी डिटेक्ट कर लेता है फेस। इसके बाद डन पे क्लिक कर देंगे तो facelock यहाँ पे सेट हो चुका है। बाकी एडिशनल सेटिंग है, जैसे स्क्रीन लॉक के लिए हमेशा ऑन रखना है वरना facelock आपका काम नहीं करेगा। ऐप लॉक और प्राइवेट सेव के लिए यहाँ से आप ऑन करके यूज़ कर सकते हैं ऐप लॉक और प्राइवेट सेव, यानी कि फ़ोटो वीडियो हाइड। और यहाँ पे एंटर होम स्क्रीन, अगर आपको स्वाइप वाला ऑप्शन चाहिए तो आप ये वाला ऑप्शन ऑन कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे ब्राइटन स्क्रीन डिम लाइट, ये तब ऑन करना है अगर आप ऐसे एरिया में हैं जहाँ लाइट कम है, अंधेरा होता है, तो ये वाला ऑप्शन ऑन करके आप facelock अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। लेकिन मैं इसको ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूँगी क्योंकि इससे आपकी बैटरी ड्रेन की प्रॉब्लम हो सकती है। और require eyes to be open, तो ये ऑप्शन उन लोगों के लिए जिसके आइज़ प्रॉपर ओपन नहीं हो पाती है, तो वो ये ऑप्शन बंद करके यूज़ कर सकते हैं। कुछ डिसेबल पर्सन होते हैं जो ठीक ठाक हैं तो वो ये ऑन करके यूज़ कर लीजिए, ठीक है। और यहाँ से आप facelock डिलीट कर सकते हैं। इसके बाद बैक कर लेंगे। अब हम facelock देखते हैं, देख सकते हैं ये ऑन हो गया है और ये स्वाइप वाला ऑप्शन है। तो ये स्वाइप वाला ऑप्शन अगर नहीं चाहिए तो वो स्वाइप वाला जो ऑप्शन बताया था मैंने उसे ऑन कर देंगे तो आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। तो स्वाइप मैं रेकमेंड करती हूँ क्योंकि यहाँ पे डायरेक्ट आप होम स्क्रीन पे जाके आ, नहीं कुछ भी ऐसे टच कर सकते, मतलब अननेसेसरी, तो इसलिए स्वाइप वाला बेटर रहता है। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।